हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका मेंटोर A.K.Singh और आज फिर हम अपने DSSSB NTT special classes देखेंगे। यानी कि NTT स्पेशल क्लासेस में क्या देख रहे हैं हम, मॉक टेस्ट सीरीज देख रहे हैं। सबसे पहले आपको मैंने बताया था पीआरटी और ntt में हम पहले मॉक टेस्ट, फिर प्रैक्टिस टेस्ट, फिर PYQ और कहीं ना कहीं आखिरी में आपकी थ्योरी कराई जाएगी, क्योंकि आपने कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों को सीटेट और इस तरह के जो पैटर्न है उसमें पढ़ चुका है। और कहीं ना कहीं जब tgt pgt की बात आती है तो उसमें पहले थ्योरी, फिर आपका PYQ, practice test और मॉक टेस्ट, इस तरह से चलते हैं। तो समय व्यर्थ न करते हुए चलते हैं आपके आज के सेशन पे। और जिस भी बच्चे ने अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जितने भी आपको पीडीएफ हैं वो सारे के सारे आपको कहाँ मिलेंगे, आपके टेलीग्राम चैनल पर। तो आपको वहाँ से क्या करना है, डाउनलोड करके अपने प्रैक्टिस करने हैं। और इस तरह की गलती मत करना कि आप क्या करो उसको सुरक्षित करके रखो या फिर इस तरह की चीज़ों को करो। भैया आपके टेलीग्राम मतलब टेलीग्राम आपने ज्वाइन करा है तो आप चाहे आज ढूंढो चाहे एक साल बाद ढूंढो, उसके अंदर आपको क्या है सब चीज़ें यानी कि जो पीडीएफ पड़ा है वो मिलेगा। क्योंकि पीडीएफ भैया इस चुन चुन के क्या डिलीट करना समय बहुत वेस्ट होता है। दूसरी बात है जो फ्री की चीज़ें फ्री में ही रहेगी, आपको कहीं भी हटाई नहीं जाएगी। तो आप अपने फ़ोन में सुरक्षित करने की ज़रूरत नहीं है, आप आराम से अपना जो 10 क्वेश्चन दिए जाते हैं उनका प्रैक्टिस करिए, मतलब याद कर, आज ये करिए, वीडियो देखिए, याद किए, फिर क्या नेक्स्ट दिन उसकी प्रैक्टिस करिए, फिर नहीं समझ आता फिर देखिए, यानी कम से कम एक बार एक टेस्ट को कम से कम 10 बार करिए। चलिए तो आज क्या है 8वां टेस्ट, यानी कि आज क्या है मॉक टेस्ट है 8वां, 7 आपके क्या है इससे पहले आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल चुके हैं। तो सबसे पहला क्या कहता है, और इसमें क्या है आपको 10 सेकंड का समय दिया जाएगा और आपको बताना है कि इसका आंसर क्या होगा। तो चलिए आपकी घड़ी लेके आई जाती है। चलिए तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या क्या है, निम्नलिखित में कौन सा प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल और शिक्षा कार्यक्रम का उद्देश्य नहीं है? तो आपको बताना है, आपका समय शुरू होता है अब। तो इसमें क्या नहीं है भैया, देखो नहीं है वाले पे क्वेश्चन पे खासकर ntt और पीआरटी में सबसे ज़्यादा ध्यान दिया जाता है, क्योंकि है तो सबको पता है, नहीं है अब छांटने वाली जब चीज़ें आती हैं, क्योंकि बच्चों को क्या करना है, आपको छांटना है, और छांटना मतलब ऐसे नहीं क्योंकि ये बच्चा अच्छा नहीं पढ़ता, आपको क्या करना है उनकी कमियों को हटा के छाट छाट के बाहर निकाल लिए। तो इसलिए क्या हो जाएगा, इसका आंसर क्या हो जाएगा, प्रत्येक बालक में अनुशासनात्मक विषय ज्ञान की इच्छा समझ का उत्पन्न करना, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 क्या कहता है, पहला स्वदेशी शिक्षा विद्यालय किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो आपका समय होता है शुरू। भैया किसके द्वारा शुरू किया गया था? गांधी जी थे, क्या है और सारे यानी कि ताराबाई थे, तो कौन था? तो इसका आंसर है गुजू भाई आपके थे, यानी कि गुजू भाई।
चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। और ये कूजूबाई वाला क्वेश्चन कहाँ से संबंधित है आपको पता है? चलिए आप देखिए एनसीईआरटी देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, सामाजिक, मनोवैज्ञानिक और सांस्कृतिक परिवर्तन की एक प्रक्रिया जो समाज की प्रचलित संस्कृति के अनुकूल होने के दौरान दो संस्कृतियों के संतुलन से उत्पन्न होती है, तो कौन सी होती है बताओ? आपका क्या आएगा, यानी कि क्या कहा था मैंने, समाज, मनोविज्ञान किससे संबंधित है आपका, यानी कि आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी उत्संस्करण, यानी कि और क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका आंसर। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चार क्या कह रहा है, अन्य लोगों की भावनाओं के प्रति संवेदनशील और उनकी भावनाओं के साथ तालमेल बैठाने की क्षमता को किस रूप में जाना जाता है? तो किस रूप में जाना जाता है, यानी कि जब आपके, तो इसका क्या आंसर होगा आपको बताना है। चलिए आपका समय शुरू होता है अब, तो आपको बताना है अन्य लोगों के बारे में बताया गया, और इसमें क्या होगा इसका आंसर आपके सामने बिल्कुल क्या है, इसका आंसर भी कहीं ना कहीं आपको, जब आप क्या करते हो उदास होते हो, जब आपको ज़रूरत पड़ती है तो क्या होती है, सहानुभूति। तो यानी कि क्या है, सहानुभूति, समानुभूति, ये सब चीज़ें क्या है आपके लिए संबंधित होती है एक तरह। यानी कि जब आप क्या करते हो किसी पर, यानी कि इस, इस कहीं ना कहीं आपको क्या ज़रूरत पड़ती है तो क्या होती है, सहानुभूति चाहिए, या फिर उसकी भावनाओं, यानी कि आपको उसकी ज़रूरत होती है, तो उसी से संबंधित क्या है एक चीज़ क्या है, क्या दिख रही है आपको, समानुभूति। तो कहीं यहाँ पर चीज़ों को आपको कोरिलेट करना पड़ेगा, यानी कि उससे रिलेटेड क्या है, ऐसे नहीं कि आपको हलवा बना बनाया मिल जाएगा, उससे क्या है संबंधित चीज़ मिलेगी। तो आपको क्या है ट्रिक में क्या होता है, उससे संबंधित चीज़ से जोड़ना पड़ता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच क्या कह रहा है, एनईपी 2020 के आधारित मूलभूत चरण का मार्गदर्शन सिद्धांत निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? तो कौन सा नहीं है आपसे पूछा गया है, तो आपको बताना है। आपका समय शुरू होता है अब, यानी कि आपको पता होगा, एक चीज़ पता होगा, पहले क्या है सिक्सटी एट, फिर इसी को उल्टा कर दो एट्टी सिक्स, फिर क्या करा है दो, क्या है बीस, यानी कि ये आपको पता है। अब आपका क्या है, फिर आपको नाइनटीन नाइन्टी टू वाली चीज़ें पता होंगी, तो यानी कि ये भी चीज़ें पता होंगी। ये नाइनटीन नाइन्टी टू में क्या है संशोधन, तो इसका आंसर क्या होगा, यानी कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी की बात करें, न्यू एजुकेशन पॉलिसी आपको कराई भी गई है और एक बार फिर कराई जाएगी जब आपका एग्जाम के पास रहेंगे आप। प्रत्येक बालक अलग होता है, क्या होता है, व्यक्तिगत भिन्नता, क्या कह रहा है, व्यक्तिगत भिन्नता होती है, किंतु एक यानी कि सर्वत गति के से बढ़ता है, यानी कि एक तरह से सभी क्या है एक गति से कह रहे हैं बढ़ते हैं, सीखना और विकास होता है, यानी कि क्या है इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, जो कि क्या है, पहला पॉइंट क्या है, प्रत्येक बालक अलग होता है, बिल्कुल सही बात है, पर क्या है एक गति से नहीं बढ़ते। रोहन अलग गति से बढ़ रहा है, सोहन अलग गति से बढ़ रहा है, मोहन अलग गति से बढ़ रहा है, यानी कि आप अलग गति से बढ़ रहे हो, आपका भाई अलग गति से बढ़ रहा है, उसका क्या है पड़ोसी अलग गति से बढ़ रहा है, यानी कि क्या है सब में व्यक्तिगत भिन्नता होती है भैया, प्रत्येक अल, व्यक्ति अलग है, बालक अलग है, तो भैया क्या है उसका विकास की गति भी तो अलग हो गई। कोई आपने देखा होगा कि <clears throat> एकदम हाइट बढ़ रही है, कोई क्या कर रहा है एकदम उसका अपने मस्तिष्क का प्रयोग कर रहा है, कोई क्या है चीज़ों को सीखने में आज जल्दी सीख लेता है, कोई एक रट जल्दी लेता है, तो क्या हो जाएगा, ये नहीं वाला पूछा है तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए, जिस भी बच्चे को प्रीवियस ईयर चाहिए, यानी कि प्रीवियस ईयर के सी टेट के नोट्स और क्वेश्चन पेपर और यूजीसी नेट के प्रीवियस ईयर चाहिए तो वो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में जाएगा, वहाँ से जाकर ले सकते हैं। क्वेश्चन नंबर छः क्या कह रहा है, लिंग एक रचना है, तो क्या है लिंग एक रचना है, तो आपको मैंने बताया था दो चीज़ होती है, एक होता है सेक्स, एक होता है जेंडर। दोनों चीज़ों में आपको अंतर करना आना चाहिए। आप क्या हो, क्या है ntt और पीआरटी वाले बच्चों को कम से कम इस चीज़ का ज़रूर पता होना चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं आप क्या हो, जब नींव रखी जाती है तो क्या होता है, नींव को मजबूत करा जाता है, और नींव अगर मजबूत नहीं होगी तो कहीं ना कहीं जो tgt pgt वाले स्टूडेंट है, जो हायर एजुकेशन जैसे हम जो है, वो कहीं ना कहीं वो नींव के कारण ही बच्चा क्या होगा, उन चीज़ों को समझ में नहीं आ पाएगा, तो उसमें आपका बड़ा योगदान रहता है, तो इसलिए इस चीज़ का भी आपको पता होना चाहिए। तो लिंग का क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यानी कि सामाजिक। और बिल्कुल एक चीज़ मैं बताऊँ, सी टेट के पेपर में उठा के देख लो, ये एज इट इज़ क्वेश्चन आपके सामने रखा गया है। चलिए आगे चलिए, क्वेश्चन नंबर सात क्या कह रहा है, यदि एक शिक्षक किसी गतिविधि से व्यस्त किसी विशेष दिन बच्चों को निरीक्षण कराना चाहता है तो निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प उपलब्ध यानी सॉरी उपलब्ध उपयोगी सॉरी विकल्प उपयोगी करने के लिए एक अच्छा साधन है। ठीक है, तो जब उपयोगी करने की बात आएगी और चीज़ों को व्यवस्थित करने की बात आएगी तो कौन सी चीज़ें आपके सबसे इम्पोर्टेंट आएगी, तो आपका समय शुरू होता है अब। तो यानी कि जब ओ, ओ, क्या है, बच्चे को किसके गतिविधि में डालना है, यानी कि वो किसके यानी कि गतिविधि में डालना है, तो गतिविधि की बात आएगी, तो गतिविधि में क्या होता है, यानी कि गति करना, चेक लिस्ट बनाना। आप क्या करते हो, मैंने दसवीं की मार्कशीट रख ली, बारहवीं की मार्कशीट लगा दी, ग्रेजुएशन की मार्कशीट लगा दी, ntt का कोर्स का लगा दिया, ये लगा दिया, वो लगा दिया, क्या कर रहे हो, चेक लिस्ट बना रहे हो। आप क्या कर रहे हो, आपने यानी पहली बार क्या है विदेश की यात्रा कर रहे हो, पासपोर्ट रख लिया, ये चीज़ रख ली, वो चीज़ रख ली, कपड़े रख लिए, इतना लगेज होना चाहिए, क्या करा, एक चेस्ट चेक लिस्ट बनाई। आपने क्या करा, मैंने पी वाई क्यू कर लिया, मैंने क्या ना मॉक टेस्ट कर लिया, ये कर लिया, वो कर लिया, ये कर लिया, चेक लिस्ट बनाई। तो कहीं भी चेक लिस्ट को क्या है हल्के मत लीजिए, चेक लिस्ट बहुत ही महत्वपूर्ण एक तरह से टूल होता है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं, एरिक्सन के अनुसार जीवन का पहला संकट क्या है? तो आपको बताना है, तो क्या है, क्या है इसका पहला क्या है, यानी कि जीवन का पहला संकट क्या है आपको बताना है। तो आपका समय होता है ख़त्म होने में अब, यानी कि जैसे आपका, यानी कि आपका समय होता है अब ख़त्म। तो आपको बताना है क्या है इसका आंसर। इसका आंसर हो जाएगा विश्वास बनाम अविश्वास। ये क्या कहानी है? एक व्यक्ति प्यार करता है, एक व्यक्ति धोखा दे रहा है। प्यार करने वाला व्यक्ति क्या कर रहा है? अंधा प्यार कर रहा है, जिसे क्या कहते हैं, अंधा प्यार कर रहा है। और दूसरा क्या कर रहा है? चीट कर रहा है। तो क्या है? विश्वास बनाम अविश्वास। तो ये आपको चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। ये इस दौर से सभी छात्र छात्राएं गुजरी हुई हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं। निम्नलिखित में कौन सा माता पिता के लिए स्कूल शिक्षक का समर्थन करने के लिए सही तरीका है? सीटेट का क्वेश्चन है, ये आपको सबको पता होगा, तो आपको पाँच सेकंड में भी आंसर मिल जाएगा। चलिए बताइए इसका आंसर क्या है। देखिए सबसे आसान क्वेश्चन यानी सी टेट के आपके रिपीटेड क्वेश्चन उठ रहे हैं, तो सी टेट को भी आपको पढ़ना पड़ेगा। बच्चे के सामने शिक्षकों को शिक्षण पद्धति का प्रशंसा करनी चाहिए, यानी कि बच्चों के सामने क्या ये कहना चाहिए, बहुत अच्छे हैं आपके टीचर, अच्छा पढ़ा रहे हैं, आपको भी थोड़ा सा उनके साथ योगदान देना चाहिए। तो ये क्या है, क्या होता है वो क्या है, आप उनके साथ और इनके साथ कहीं ना कहीं तालमेल बैठाने की कोशिश कर रहे हो, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्या कह रहा है, दसवां, एरिक्सन के मनोसामाजिक विकास की अवधारणा यानी सॉरी अवस्थाओं के अनुसार किस आयु में बच्चे कुछ गतिविधियां का गतिविधियां पर पहल करते हैं और असफल होने पर अपराध बोध विकास कर सकते हैं, यह सीमाएं यानी कि ये एज कौन सी है आपसे पूछी गई है। तो इसमें क्या आएगा इसका आंसर आपको क्या है, ये भी आपका सी टेट का क्वेश्चन है और सी टेट का जो अभी जो पेपर हुआ है ना उन्हीं में से क्वेश्चन है, तो आपको बताना है इसमें क्या होगा इसका आंसर। देखो इस टाइम क्या होता है, तीन से छः वर्ष के बच्चे के होते हैं, यानी कि कुछ भी क्या है उन्हें यानी कि असफलता या मिले तो क्या है एक तरह से अपराध बोध के विकास के यानी कि विकसित कर ले सकते हैं और इस तरह ये चीज़ें कहीं ना कहीं उनके नकारात्मक और कहीं ना कहीं बहुत सारी जगह उनके मस्तिष्क पर लगने की चांसेस रहता है रहती हैं। चलिए तो ठीक है बच्चों, ये थे आपका आज का लास्ट क्वेश्चन और इसके आंसर सारे के सारे नीचे दिए गए हैं। तो आपको क्या करना है, वीडियो को देखना है, लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और उसके बाद क्या करना है, उसके बाद खुद से प्रैक्टिस करनी है, जिससे क्या है आप चीज़ें के समझ पाओ। Thank you.